हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti PCS में। मैं हूं केवल आपके सामने। टारगेट बीपीएससी सीरीज का आज पांचवा वीडियो है और इसी के साथ ही दस महीने का करंट अफेयर कवर हो चुका होगा और अगला वीडियो आप देखेंगे तो एक साल का करंट अफेयर आपका कवर हो जाएगा टारगेट बीपीएससी 68 के लिए, यानी कि जो परीक्षा अब आपके एकदम नजदीक है। मुझे उम्मीद है कि आप लगातार अपनी तैयारी को धार दे रहे होंगे और इस धार देने के क्रम में आप ज्यादा से ज्यादा रिवीजन कर रहे होंगे। अगर रिवीजन आपने अभी नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी लगातार रिवाइज कीजिए। जैसे करंट अफेयर है तो आप एक बार नहीं कई बार वीडियो को देखिए। एक बार से आपको शायद याद ना हो, दो बार से हो, तीन बार से हो। और बात अगर गति की करें तो आप YouTube में गति को बढ़ा या कम भी कर सकते हैं। जिस गति में आपको वीडियो देखना है देखिए, समय बचाने के लिए गति आप बढ़ा भी सकते हैं। तो बात आती है कि इससे ज्यादा अगर वीडियो आपको देखना हो, एक साल से पीछे का भी करंट अफेयर देखना हो तो टारगेट सिक्सटी सेवंथ बीपीएससी की प्लेलिस्ट इसी चैनल पर मौजूद है। एक बार आप प्लेलिस्ट में जाएंगे देखेंगे तो और पुराने वीडियो आपको मिल जाएंगे जिसमें एक साल से भी पहले का करंट अफेयर आपको मिल जाएगा। तो वर्तमान में आज के इस वीडियो में हम मार्च और अप्रैल महीने का करंट अफेयर कवर करेंगे वर्ष 2022 का। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में बिहार के किस जिले में मंकी पार्क की स्थापना की जा रही है? देखिए बिहार में अररिया जिले में मंकी पार्क की स्थापना की जा रही है, जो कि अररिया में तिमराहा गांव है वहां पर की जा रही है। और यह जो मंकी पार्क है इसका नाम क्या नाम पड़ेगा? रेणु पार्क। और रेणु पार्क क्यों पड़ेगा? क्योंकि फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म स्थान यही है। और फणीश्वर नाथ रेणु कौन है? एक बहुत ही प्रसिद्ध साहित्यकार है, हिंदी साहित्य के प्रमुख व्यक्तित्व हैं और इनकी एक बहुत ही शानदार रचना जिसका नाम है मैला आंचल, जो कि एक उपन्यास है। याद रखिएगा यह नाम, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? तो देखिए बिहार का लिंगानुपात है एक हजार नब्बे, ठीक है। अब बात आती है कि शहर और ग्रामीण क्षेत्र में भी यह लिंगानुपात अलग अलग है। शहरी में नौ सौ बयासी है और ग्रामीण क्षेत्र में एक हजार एक सौ ग्यारह, मतलब ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात शहरी क्षेत्र की तुलना में बेहतर है। अब यहां पे प्रजनन दर की बात करें तो तीन दशमलव चार से इस बार तीन तक पहुंच गया है। मतलब कि जो राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर में तो आंकड़े 3.4 के थे प्रजनन दर के बिहार में, लेकिन फाइव में कितना हो गया है? थ्री हो गया है। राष्ट्रीय स्तर की तुलना में देखा जाए तो यहाँ अभी भी प्रजनन दर काफी ज्यादा है, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर कितना है प्रजनन दर? सिर्फ दो है इसी रिपोर्ट के अनुसार। अब बात आती है एनएफएचएस कब से शुरू किया है अपना यह सर्वेक्षण का प्रदर्शन? वर्ष उन्नीस सौ बानवे तिरानवे से यह सर्वेक्षण करता है और इसे जारी करता है। आगे देखिए, बिहार के किस जिले को एक जिला एक उत्पाद के तहत मखाना उत्पादन हेतु प्रधानमंत्री पुरस्कार के लिए चुना गया है? दरभंगा जिले को चुना गया है। किसके लिए चुना गया है? मखाना उत्पादन के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार दिया गया है, मतलब कि अच्छा प्रदर्शन रहा है उत्पादन के मामले में। और बात करें, यह तो एक जिला एक उत्पाद की है, लेकिन जीआई टैग की बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि जीआई टैग के लिए पूरा का पूरा जितना मिथिला क्षेत्र है, मिथिला क्षेत्र को मिला है। ठीक है, अब बातें आती है कि जीआई टैग क्या है, इसके बारे में मैंने कई बार आपसे बताया है क्या होता है आखिर यह ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, तो इसको समझिएगा और अच्छे से जानना है तो पुराने वीडियो में आपको मिल जाएगा। वर्तमान में जान लीजिए कि किस एक्ट के माध्यम से भारत में जीआई टैग मिलता है। तो geographical indications of goods registration and protection act 1999, 1999 के इस अधिनियम के द्वारा जीआई टैग दिया जा रहा है। किसी क्षेत्र विशेष के उत्पाद को उसी की विशेषता के आधार पर दिया जाता है। लेकिन बात आती है कि यह जो है वर्ष 2003 से लागू है। ठीक है, आगे देखिए, अब जीआई टैग कितने वर्ष के लिए दिया जाएगा, ये सवाल पहले किसी ने पूछा था। तो जीआई टैग 10 वर्ष, उसके बाद फिर इसे रिन्यू कराना होगा। अगला है, बिहार के किस जिले में दूसरा तारामंडल बन रहा है? दरभंगा जिले में बिहार में दूसरा तारामंडल बन रहा है। और पहला तारामंडल कहां मौजूद है? तो पटना जिले में है, इंदिरा गांधी जी के नाम पर बना हुआ तारामंडल है। तारामंडल होता क्या है? तो देखिए, तारामंडल जो होता है एक ऐसी जगह होती है, अपने आप में एक थिएटर की तरह होता है, जहां पर आप बैठकर एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि आप इस वक्त अंतरिक्ष में मौजूद हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं, केंद्र सरकार के द्वारा बिहार के किन दो जिलों के बीच में धार्मिक कॉरिडोर स्थापित किया जाएगा? मधुबनी और सहरसा के बीच में यह धार्मिक कॉरिडोर किस प्रकार का कॉरिडोर है? धार्मिक कॉरिडोर। और किसके द्वारा? राज्य सरकार के द्वारा नहीं, यह भी याद रखिएगा, केंद्र सरकार के द्वारा। ठीक है, अगला है 22 मार्च 2022 को बिहार राज्य का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? देखिए 22 मार्च 1912, 22 मार्च 1912 को क्या हुआ था? बिहार राज्य बना था। और अब 110वां कौन सा बनाया गया है? स्थापना दिवस मनाया गया है किस वर्ष में? तो 2022 में। अब 2023 में हम कौन सा मनाएंगे? तो 2023 में मनेगा हम हमारा 111वां। ठीक है, अगला देखिए 21 मार्च को बिहार के किस निवासी को बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? तो मनोहर कुमार को सम्मानित किया गया है। अपने साइंटिफिक शोज करते हैं और साइंटिफिक प्रदर्शनियां करते हैं, जिसकी वजह से इन्हें चेंज मेकर अवार्ड दिया गया है। यह इनका अपना एक अलग किस्म का स्टार्टअप है। अगला है, हाल ही में बिहार की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया? अब आपको पता होना चाहिए कि नारी शक्ति पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो वर्ष 1999 से नारी शक्ति पुरस्कार दिया जा रहा है और वर्तमान में किसे दिया गया? अनीता गुप्ता को, जो कि बिहार की हैं। और बिहार की अनीता गुप्ता ने कई लोगों को, मतलब कई महिलाओं को कौशल प्रशिक्षण दिया जिससे कि वे पैसे कमा सकें। अब बात आती है यह कब दिया गया, तो देखिए साफ साफ लिखा है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन यह दिया गया। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब है, कई बार मैं आपको बता चुका हूं, याद रखिएगा 8 मार्च को मनाया जाता है। अगला, हाल ही में की गई घोषणा के अनुसार वर्ष 2022 में बिहार नदी जोड़ो परियोजना के अंतर्गत किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? तो बूढ़ी गंडक और बागमती नदी को जोड़ा जाएगा। बागमती नदी का जो अधिशेष जल है उसे शामिल किया जाएगा बूढ़ा बूढ़ी गंडक गंडक नदी में। और इस प्रकार से शिवहर, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर इन चार जिलों में जल की ज्यादा आपूर्ति हो सकेगी। और यह तभी होगा जब यह नदी जोड़ो परियोजना से बूढ़ी गंडक और बागमती नदी को जोड़ लिया जाएगा। अगला है, नालंदा के किस समाजसेवी को भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? देखिए बिहार के नालंदा के व्यक्ति हैं, उन्हें कौन सा पुरस्कार मिलता है? समाज सेवी भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय पुरस्कार। अब देखिए भारतीय राष्ट्रीय पुरस्कार है, राष्ट्रीय स्तर का है, बिहार के व्यक्ति हैं डॉक्टर अमित कुमार पासवान। अब यहां पे देखिए किसका नाम आ रहा है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, उनके नाम के आगे क्या शब्द एक यूज हो रहा है, भारत रत्न, क्योंकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न भी मिल चुका है। और कब मिला है? वर्ष 1990 में भारत रत्न। ठीक है, याद रखिएगा ये बात। आगे की बात आती है इसमें, बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक विद्यालय शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है? देखिए विद्यालय शिक्षा की बात हो रही है, कितना नामांकन? शत प्रतिशत। कब तक में? वर्ष 2030 तक में। क्या सिर्फ बिहार राज्य सरकार द्वारा यह लक्ष्य बनाया गया है? नहीं, जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 में भी यह बात कही गई है। अगला देखिए, हाल ही में किस महाद्वीप की पिंटल यानी कि नॉर्दर्न पिंटेल प्रजाति के प्रवासी पक्षी को पहली बार बिहार राज्य की राजधानी पटना के जलाशय में देखा गया?
उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका का एक पक्षी है पिंटल, जिसे क्या कहा जाता है? नॉर्दर्न पिंटेल। यह प्रवासी पक्षी है। प्रवासी पक्षी का मतलब यही कहीं बाहर से आया हुआ पक्षी है और पहली बार राज्य के पटना जलाशय में, पटना जिले के जलाशय में आया और इसकी पहचान हुई पिंटल, नॉर्दर्न पिंटेल। ठीक है, अगला देखिए, वर्ष 2022 में बिहार राज्य के किस जिले में राज्य का पहला टेक्सटाइल मैत्री पार्क, किस प्रकार का मैत्री पार्क है? टेक्सटाइल, टेक्सटाइल से जुड़ा हुआ पार्क है, ठीक है, की घोषणा की गई, पश्चिमी चंपारण में की गई। और यह किस आधार पर की गई? पीएम मित्रा टेक्सटाइल पार्क के आधार पर। ठीक है, अगला है, हाल ही में चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? चौदहवां आयोजित किया गया है नई दिल्ली में, बिहार में नहीं किया गया है। याद रखिएगा, ये राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय खबर का मामला यहां से चालू हो चुका है। अब आप देखिए, चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन है, क्यों होता है यह? इसलिए होता है शिखर सम्मेलन जिससे कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में किसी भी देश का अनावश्यक वर्चस्व ना स्थापित हो पाए। जापान के बारे में आपको पता ही है कि वहां के पूर्व प्रधानमंत्री की हत्या कर दी गई थी। नाम क्या है उनका? अगर आपको नाम पता है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। वर्तमान में वहां के प्रधानमंत्री कौन है? तो याद रखिएगा, फुमियो किशिदा वहां के पीएम हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 कहां आयोजित किया गया? इसका सही उत्तर है दिल्ली। दिल्ली में आयोजित किया गया और दिल्ली में आयोजित की गई इस की मेले की थीम क्या थी? तकनीकी ज्ञान के साथ आत्मनिर्भर किसान। अब पूसा, पूसा संस्थान को आप अच्छे से जानते होंगे, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, इसी को क्या कहा जाता है? पूसा संस्थान। अगला देखिए, किस ऑपरेशन के तहत भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों व नागरिकों को सुरक्षित निकाला है? यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों नागरिकों को सुरक्षित निकाला गया है ऑपरेशन गंगा के तहत। पिछले साल वर्ष 2022 की बात है, भारत के जो लोग थे वहां पे रह रहे थे, जब वो यूक्रेन और रशिया के युद्ध के बीच में फंस गए, उन्हें परेशानी होने लगी, तो भारत सरकार ने ऑपरेशन गंगा चलाया और वहां से फंसे हुए सारे विद्यार्थियों और भारतीय लोगों को वहां से ले आ लिया गया। उसी तरह से बहुत सारे अभियान देखिए पहले भी, जैसे वंदे भारत अभियान कोरोना काल में दूसरे देश में फंसे लोगों को लाने के लिए शुरू किया गया था। ऑपरेशन समुद्र सेतु, यह भी कोरोना काल में दूसरे देशों से भारतीय नागरिकों को लाने के लिए समुद्र के रास्ते से लाने के लिए शुरू किया गया था। ऑपरेशन राहत, देखिए ऑपरेशन राहत 2015 का है, इसका संबंध यमन संकट से है, इसे भी याद रखिएगा। और ऑपरेशन मैत्री याद रखिएगा कि वर्ष 2015 में नेपाल में भूकंप आया था।
नेपाल में भूकंप, और उसमें भारत मदद करने के लिए ऑपरेशन मैत्री चला रहा था। अगला देखिए, वह भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी जो हाल ही में 100 टेस्ट मैच खेलने वाला देश का बारहवां खिलाड़ी बना, तो नाम क्या है? विराट कोहली। हाल ही में भारत का पहला digital water data bank aquarium किस राज्य में लॉन्च किया गया है? कर्नाटक में। अब देखिए कर्नाटक में क्या बात बता रहा है, पहला डिजिटल वाटर डेटा बैंक, पानी का जितने भी वाटर बॉडीज हैं उनसे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी डिजिटल रूप में कहां पे मौजूद है? इस कर्नाटक में water digital water data bank में। अगला देखिए, हाल ही में मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब जीतने वाली करोलिना बिलावस्का, सवाल में भी बहुत सारी जानकारी है। मिस वर्ल्ड 2021 कौन है? कोरोलिना बिलावस्का। किस देश से संबंधित है? पोलैंड से संबंधित है। ठीक है, अभी तक में कितनी बार, यानी कि कितनी महिलाएं हैं, कितनी स्त्रियां हैं जो मिस वर्ल्ड बन चुकी हैं? तो 70, ये सत्तरवीं थी कोरोलिना। अब जो है इस वर्ष 2023 में जो बनेंगी वो कौन होंगी? इकहत्तरवीं होंगी। अगला देखिए, हाल ही में भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा डीप ओशन मिशन लॉन्च किया गया? डीप ओशन मिशन पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया। जो समुद्र है, समुद्र के अंदर पानी की गहराई में किसे देखने के लिए, जिसको बोलते हैं पॉलीमेटलिक नोड्यूल का खनन किया जाएगा। पॉलीमेटलिक नोड्यूल क्या है? लोहे, मैग्नीज, निकल और कोबाल्ट युक्त चट्टाने, इनका खनन करके, अध्ययन करके इसका उपयोग किस प्रकार से किया जा सकता है, इसकी जानकारी इकट्ठा की जाएगी। और इसके लिए पनडुब्बी का निर्माण कर रहा है कौन? राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान और इसरो, ये दोनों मिलकर पनडुब्बी बना रहे हैं। वह जो पनडुब्बी है उसमें तीन लोग, तीन लोग सवार हो सकते हैं और ये तीन लोग सवार होकर उस पनडुब्बी में पानी की गहराई में 6000 मीटर तक नीचे जाकर के यह कार्य को अंजाम देंगे। अब आगे देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया? देखिए, भारत सरकार जैसे बजट पेश करती है उस प्रकार से राज्य सरकारें भी बजट पेश करती हैं और उसी प्रकार से पिछले साल मध्य प्रदेश सरकार ने जब अपना बजट पेश किया राज्य सरकार ने, तो उसमें बाल बजट पेश किया, जिसमें यह बात बताई गई कि जितने भी मध्य प्रदेश में प्रमुख विभाग हैं और उन विभागों से जुड़ी हुई जो बच्चों के लिए योजनाएं चला जा रही हैं, उन योजनाओं को अलग से तैयार किया गया और एक बाल बजट के रूप में पेश किया गया। ठीक है, तो उत्तर क्या है इसका? मध्य प्रदेश। आगे देखिए, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा जेंडर संवाद के तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया? ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा जेंडर संवाद के तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया। इसके माध्यम से जेंडर संवाद आप समझ सकते हैं, यानी कि महिलाओं की भूमिका को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जा सके, इस वजह से इस प्रोग्राम को चलाया गया था। ठीक है, आगे देखिए, हाल ही में कैटलिन नोवाक को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? हंगरी की है। नाम क्या है? कैटलिन नोवाक। किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति हैं? तो याद रखिएगा हंगरी की। और क्या है? पहली महिला राष्ट्रपति। आगे देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की है? हरियाणा सरकार ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की है, जिसके अंतर्गत महिलाओं को रुपए पांच लाख और प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। अब बात आती है सुषमा स्वराज को थोड़ा सा जान लेते हैं। कुछ समय पहले इनका निधन हो गया। अब बात आती है सुषमा स्वराज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, जैसे कि भारत की दूसरी विदेश मंत्री, पहली कौन थी? पहली थी इंदिरा गांधी। इसके अलावा दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री भी यही थी, ठीक है, दिल्ली की पहली महिला सीएम। आगे देखिए, हाल ही में जारी विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट की बात हो रही, विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट में भारत का स्थान 136वां है और कुल देशों की संख्या कितनी है? 146 देश हैं कुल। पहले स्थान पर कौन है? फिनलैंड। फिनलैंड किसमें है? पहले स्थान पर। आखिरी स्थान पर कौन है? यानी कि 146वां कौन सा देश है? तो वह है अफगानिस्तान। यानी कि सबसे खस्ता हाल किसका है? अफगानिस्तान का है प्रसन्नता के मामले में। अब बात आती है जारी कौन करता है रिपोर्ट? तो संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा इसे जारी किया जाता है। आगे देखिए, हाल ही में केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने मनरेगा के लिए किस ऐप को लॉन्च किया? तो लोकपाल ऐप लॉन्च हुआ है, जिसके द्वारा लोकपाल ऐप में क्या होगा कि मनरेगा से जुड़ी हुई शिकायतें वहां पे की जाएंगी, फिर बाद में उस शिकायतों का, उन शिकायतों का निवारण भी किया जाएगा। आगे देखिए, हाल ही में गूगल ने अपनी गूगल प्ले पास सर्विस किस देश में लॉन्च की है? तो भारत में लॉन्च की है। ये गूगल प्ले पा, पास क्या है? एंड्रॉइड फोन में जो प्ले स्टोर होता है उसमें बहुत सारी ऐप होती हैं, बहुत सारी ऐप को इस्तेमाल करने के दौरान ऐड आने लगता है। तो इस सर्विस का इस्तेमाल करने से होगा यह कि ऐड नहीं आएगा, आराम से उस ऐप का इस्तेमाल किया जा सकेगा, लेकिन इसके लिए खास अमाउंट गूगल की तरफ से लिया जाएगा, खास फीस ली जाएगी। आगे देखिए, हाल ही में इकतीसवें दक्षिण पूर्वी एशियाई खेलों की मेजबानी किस देश ने की है? तो वियतनाम ने की है। वियतनाम ने किसकी की है? दक्षिण पूर्वी एशियाई खेलों की। और किस नंबर का था? इकतीसवें नंबर का, ठीक है। अब आगे देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मन्नार की खाड़ी, पाक खाड़ी में डुगोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना करने का निर्णय लिया है? भारत सरकार किसका संरक्षण कर रही है? डुगोंग का संरक्षण। और कहां पे करना चाहती है? मन्नार की खाड़ी और पाक खाड़ी में। कौन सी राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है? तमिलनाडु की सरकार ने। अब बात आती है कि आखिर यह डुगोंग क्या है, तो आप याद रखिएगा जो डुगोंग है उसो, उसे हम क्या कह सकते हैं? सी काउ भी कहते हैं, जो कि शाकाहारी जीव होता है पानी का। यह आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, आईयूसीएन International Union for Conservation of Nature के लिए रेड लिस्ट में संवेदनशील श्रेणी में, यानी कि वल्नरेबल की श्रेणी में है, इसलिए इसको भी याद रखिएगा। आगे देखिए, हाल ही में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा वर्ष 2021 के एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वेक्षण में भारत के कितने हवाई अड्डों को आकार और क्षेत्र के अनुसार सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे में जगह मिली है? कितने हैं इस प्रकार के? छह हवाई अड्डे ऐसे हैं जिन्हें सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के लिए जगह मिली है, लेकिन किस मामले से? आकार और क्षेत्र के अनुसार। अब देखिए कौन कौन से हैं वो। छत्रपति शिवाजी महाराज अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक है, ये लगातार पांचवी बार इसे मिला। उसके अलावा इंदिरा गांधी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा नई दिल्ली, फिर राजीव गांधी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद, कोचीन अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कोचीन, सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद और चंडीगढ़ एयरपोर्ट चंडीगढ़, ठीक है। अब आगे देखिए, हाल ही में क्रिकेट के दिग्गज स्पिनर शेन वॉर्न का बयालीस यानी सॉरी बावन वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वह किस देश के खिलाड़ी थे? तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया के। आपको याद रहना चाहिए जो आईपीएल चल रही है, मैं बता चुका हूं कितने संस्करण हो चुके हैं, पहले इस पे चर्चा हो चुकी है, तो अभी आईपीएल पे नहीं, बस इतना बताऊंगा कि आईपीएल का जो पहला संस्करण था, पहला पहले संस्करण में राजस्थान रॉयल्स की टीम में शेन वॉर्न खेल रहे थे, कैप्टन थे, और उन्हीं की कैप्टनशिप में आईपीएल का पहला संस्करण किसने जीता था? तो राजस्थान रॉयल्स ने जीता था, ठीक है। अब आगे देखिए, हाल ही में अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस 2000 क्या थे शेन वॉर्न, याद रखिएगा शेन वॉर्न थे बॉलर, ठीक है। आगे देखिए, हाल ही में अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस 2022 के उपलक्ष्य में भारत का पहला 100% महिला स्वामित्व वाला औद्योगिक पार्क किस शहर में खोला गया? हैदराबाद में खोला गया, ठीक है। आगे देखिए, फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन जो है एफएलओ है, उसके द्वारा यह खोला गया है, जिससे महिलाओं के द्वारा भी उद्यमिता में अपना योगदान बढ़ाया जा सके, ठीक है। इसीलिए इसका नाम क्या है? महिला स्वामित्व वाला औद्योगिक पार्क, ठीक है। और यह कब हुआ? अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस 2022 के बारे में बता चुका हूं कि कब मनाया जाता है, 8 मार्च को। अब देखिए अगला है, 5 अप्रैल 2022 को स्टैंड अप इंडिया योजना की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो वर्षगांठ छठवीं मनाई गई, यानी कि शुरुआत कब हुई थी? तो शुरुआत हम बताएंगे वर्ष 2016 में हुई थी, ठीक है, यानी कि 2016 से अभी तक कितने हो गए? छठवां, ठीक है। अब 2023 में कौन सा होगा? सातवां। अब स्टैंड अप इंडिया योजना है क्या, इसको देख लेते हैं। तो जो एससी वर्ग है, एसटी वर्ग है, उसके अलावा जो महिलाएं हैं, जब ये उद्यम अपना शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए इन्हें 10 लाख से लेकर के 1 करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, 10 अप्रैल 2022 को पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने। कौन बने? शहबाज शरीफ बने। शहबाज शरीफ किस पार्टी के सदस्य हैं? तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पीएमएलएन के सदस्य हैं। इसके पहले जो यहाँ के प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? इमरान खान, और उनकी पार्टी थी तहरीक ए इंसाफ यानी कि पीटीआई। आगे देखिए, हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबित कर दिया गया? तो रूस को कर दिया गया जब उन्होंने यूक्रेन पर हमला किया और इसी हमले के बाद संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से उन्हें निलंबित कर दिया गया। ठीक है, आगे देखिए, हाल ही में चौरानवेवां ऑस्कर पुरस्कार के तहत सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? बिल स्मिथ को दिया गया। फ़िल्म थी उनकी किंग रिचर्ड। ठीक है, अब बात करें सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म, फ़िल्म का नाम क्या है? कोडा। निर्देशक कौन थे? सियान हेडर। कोडा फ़िल्म के बारे में थोड़ी सी बात बता देता हूँ कि मछली पालन का कार्य कर रहे थे पति पत्नी और दोनों के दोनों बहरे थे और उनकी बेटी थी जो कुछ अलग करना चाहती थी इस व्यवसाय के अलावा। इसके ऊपर एक फ़िल्म है, बहुत अच्छी फ़िल्म है, इसी वजह से सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म बनी भी है, सीधी सी बात है। इसके अलावा और सारे पुरस्कार हैं, आप देख सकते हैं, चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पॉज कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए, प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2022 का विजेता कौन है? फ्रांसिस केरे है। पुरस्कार का नाम क्या है? प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार। अब इसको मैं बताऊँ तो आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार इसको कहा जाता है, इसको कहा जाता है आर्किटेक्चर का नोबेल। ठीक है, प्रिट्जर पुरस्कार को याद रखिएगा। अब आगे देखिए, न्यूजीलैंड में आयोजित आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का विजेता कौन सा देश है? तो आप बता दीजिएगा कि इसका जवाब है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने जीता किसको हरा करके? इंग्लैंड को हरा करके। ठीक है, वर्ष 2022 का क्रिकेट विश्व कप बात हो रही है आईसीसी के। अब बात कर की जाए आयोजन कहां हुआ था, तो न्यूजीलैंड में हुआ था। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी इसमें कौन था? एलिसा हेली था, जो कि थी, सॉरी, जो कि बैट्समैन थी। तो ठीक है, आगे देखते हैं और किस टीम से थी ये भी आप, आप याद रखिएगा। एलिसा हेली किस टीम से थी? तो ऑस्ट्रेलिया से थी। मैन ऑफ द मैच और मैन ऑफ द टूर्नामेंट दोनों ही ने मिला था। आगे देखिए, आईपीएल के इतिहास में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो रविचंद्र अश्विन बने हैं पहले खिलाड़ी आईपीएल के इतिहास में रिटायर्ड आउट हुए। देखिए, एक शब्द और होता है जिसको कहा जाता है रिटायर्ड हर्ट। कोई खिलाड़ी चोटिल हो जाता है, खेल नहीं पाता तो मैदान से बाहर उसे आना ही पड़ेगा, लेकिन उसमें एक यह संभावना रहती है कि बाद में वो चाहे तो आखिरी बल्लेबाज के रूप में आ भी सकता है। अब लेकिन रिटायर्ड आउट में होता क्या है कि रविचंद्रन अश्विन ने ऐसा किया कि लगभग 19वें या 20वें ओवर में उन्होंने खेलने से मना कर दिया और मैदान से बाहर चले गए। इसे ही रिटायर्ड आउट कहा जाता है, जब कोई खिलाड़ी खुद से ही बैटिंग करने को लेकर के अपने आप को बोल दे कि अब मैं नहीं कर पाऊँगा, मैं मैदान से बाहर जा रहा हूँ, तो उसे क्या हम बोलेंगे? रिटायर्ड आउट। और ऐसी परिस्थिति में वह दोबारा मैदान में खेलने नहीं आ सकता है। आगे देखिए, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC union public service commission का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर मनोज सोनी को नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और पहले अध्यक्ष कौन थे? सर रॉस बार्कर। पहले।
अध्यक्ष। अब यह जो संघ लोक सेवा आयोग है, पहले इसका नाम लोक सेवा आयोग ही था, लेकिन इसका पूरा नाम संघ लोक सेवा आयोग, पूरा नाम इसका कब पड़ा? 26 जनवरी 1950 को, ठीक है, इसका पूरा नाम पड़ा। और संघ लोक सेवा आयोग जो कि पहले इसका नाम लोक सेवा आयोग था, इसकी स्थापना कब हुई? तो याद रखिएगा इसकी स्थापना जो हुई थी 1 अक्टूबर 1926 को हुई थी, ठीक है। आगे देखिए, वर्तमान में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफएटीएफ ने पाकिस्तान को किस लिस्ट में रखा है? तो ग्रे लिस्ट में रखा है। ग्रे लिस्ट में रखने का मतलब क्या है कि यह एक ऐसी लिस्ट होती है जिसमें ऐसे देशों को रखा जाता है जिन पर यह आरोप रहता है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग में संलिप्त हैं। आगे देखिए, हाल ही में आईपीएल के इतिहास में सबसे तेज 100 छक्के लगाने का कीर्तिमान किस क्रिकेट खिलाड़ी ने हासिल किया है? तो इसका सही उत्तर है हार्दिक पांड्या। आगे देखिए, किस देश की कैबिनेट के सभी 26 मंत्रियों ने देश के आर्थिक संकट के कारण अपने पद से सामूहिक रूप से इस्तीफा दे दिया? तो श्रीलंका में आपको पता है कि काफी बुरी स्थिति बनी हुई थी, सरकार गिर गई थी, देश की अर्थव्यवस्था खराब हो गई थी। और इस समय अगर बात की जाए वर्तमान में वहां के देश के जो प्रमुख हैं वो कौन है? रानिल विक्रमसिंघे। आगे देखते हैं, 13 अप्रैल 2022 को कुष्ठ रोग के लिए अंतरराष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया? किसके लिए? देखिए याद रखिएगा, कुष्ठ रोग के लिए दिया गया पुरस्कार का नाम क्या है? अंतरराष्ट्रीय गांधी पुरस्कार, ठीक है। और 2021 का था, किसे दिया गया? डॉक्टर भूषण कुमार को। उनके द्वारा सहायता की जा रही थी कई लोगों की, कुष्ठ रोगियों की। और यह पुरस्कार कौन देता है? गांधी मेमोरियल लिप्रेसी फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। आगे देखिए, हाल ही में किस देश ने हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो भारत ने किया है सफलतापूर्वक परीक्षण। हेलिना का एक दूसरा संस्करण भी है जो वायुसेना के पास है, जिसे हम क्या कहते हैं? ध्रुवास्त्र भी कहते हैं। और यह हेलिना मिसाइल किस प्रकार की मिसाइल होती है? तो आप बता दीजिएगा कि भाई साहब ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल कहलाती है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अगला है, हाल ही में स्थापित लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार सर्वप्रथम किस किन्हें प्रदान किया गया? देखिए सवाल में एक जानकारी छुपी हुई है। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार प्रदान किया गया, लेकिन कब? सर्वप्रथम, सबसे पहली बार अभी पिछले साल प्रदान किया गया है। और किसे दिया गया है? भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। यह पुरस्कार क्यों दिया जाता है? जो भी अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भारत की स्थिति को यानी कि भारत की पहचान को और बेहतर करता है उसे अब दिया जाता है। आगे देखते हैं।
लता मंगेशकर अभी हाल ही में उनका निधन हुआ, इसलिए जानना जरूरी है। कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां जो उनके जीवन से जुड़ी हुई हैं, जैसे कि यह जो पुरस्कार है किसके द्वारा दिया जाता है? मास्टर दीनानाथ मंगेशकर स्मृति प्रतिष्ठान चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा। उनके बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, कई राज्य की परीक्षाओं में यह पूछा भी जा चुका है कि वर्ष 1974 में रॉयल अल्बर्ट हॉल था जो कि यूके में है, में परफॉर्म करने वाली वह पहली भारतीय महिला थी। और भी भारतीय लोगों ने वहां परफॉर्म किया है, लेकिन 1974 में पहली बार किसी भारतीय महिला ने परफॉर्म किया था तो कौन थी? भारतीय, ना सिर्फ महिला, पूरी की पूरी भारतीय कह सकते हैं, तो लता मंगेशकर। उन्नीस सौ नवासी में दादा साहब फाल्के पुरस्कार उन्हें मिला था। दादा साहब फाल्के पुरस्कार के बारे में भी मैंने आपसे पर्याप्त जानकारी शेयर की थी। 2001 में इन्हें भारत रत्न पुरस्कार मिला। 2007 में फ्रांस की सरकार ने इन्हें सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया और उसका नाम है एक officer of the Legion of Honour. और सितंबर 2019 में भारत सरकार द्वारा उनके नब्बेवें जन्मदिन पर doctor sorry daughter of the nation award दिया गया। तो ये सारे पुरस्कार हैं, महत्वपूर्ण जानकारी है, आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, वह राज्य जिसकी कांगड़ा चाय को हाल ही में यूरोपीय आयोग द्वारा जीआई टैग दिया गया है। देखिए यूरोपीय आयोग ने दिया है हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को, ठीक है। भारत का वह शहर जो हाल ही में प्रसंस्कृत स्टील स्लैग से सड़क बनाने वाला पहला भारतीय शहर बना, तो सूरत बना है पहला भारतीय शहर जो कि प्रसंस्कृत स्टील स्लैग से क्या बना रहा है, सड़क बना रहा है और अपने आप में यह पहला भारतीय शहर है। स्टील स्लैग से मतलब क्या है, जो स्टील का कचरा होता है। अब ये कहां से मिलेगा स्टील का कचरा? यह मिलेगा औद्योगिक जो क्षेत्र है वहां से। अगला देखिए, किस भारतीय अभिनेता को हाल ही में अबू धाबी के यस आइलैंड, कहां का है? अबू धाबी का यस आइलैंड का ब्रांड एम्बेसडर क्या बनाया गया है? ब्रांड एम्बेसडर किसे? एक भारतीय अभिनेता को। इसका सही उत्तर है रणवीर सिंह को। अब देखिए यहां पे एक बात आती है, बात यह आती है कि अबू धाबी क्या है, तो अबू धाबी यूएई की राजधानी है, ठीक है। अगला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस तिथि को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया गया? कब किया गया? 14 अप्रैल 2022 को। जो भारत के पूर्व 14 प्रधानमंत्री हैं, कौन है? पूर्व प्रधानमंत्री, वहां पर उनकी फोटो के साथ में उनकी उपलब्धियां यहां पर देखने को मिल जाएंगी। आगे देखते हैं, अप्रैल 2022 में जारी राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में शीर्ष स्थान पर है, कौन है? गुजरात है। और इसमें देखा जाए तो बड़े राज्यों में गुजरात है, उसके अलावा छोटे राज्यों में गोवा है, और केंद्र शासित प्रदेश में सबसे पहले स्थान पर कौन है? चंडीगढ़ है।
अब बात आती है कि यह राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक किस आधार पर तैयार होता है, तो आधार इसके देखिए, ऊर्जा पहुंच, कहां कहां तक ऊर्जा की कितनी पहुंच है, ऊर्जा की कितनी खपत की जा रही है, ऊर्जा कितनी दक्षता है, यानी कि उपयोग बहुत सही तरीके से किया जाए, जैसे कि एलईडी का इस्तेमाल या तो अच्छी दक्षता वाले मशीनों का इस्तेमाल, और पर्यावरण की सुरक्षा में सुधार के कितने प्रयास किए जा रहे हैं किस राज्य में, इन सब बातों को ध्यान में रख के यह सूचकांक बनाया जाता है। अब आगे देखिए, एकल उपयोग वाले प्लास्टिक के उन्मूलन के लिए जागरूकता फैलाने हेतु किस शुभंकर को लॉन्च किया गया है? शुभंकर का नाम है प्रकृति, और लक्ष्य क्या है? जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसका पूरी तरह से उन्मूलन कर दिया जाए 2022 के अंत तक में। अब ये हुआ कि नहीं हुआ ये अलग बात है, लेकिन यह जानकारी पता होना चाहिए। उसके लिए शुभंकर कौन था? प्रकृति था। लक्ष्य क्या था? सिंगल यूज प्लास्टिक का उन्मूलन 2022 तक। अब आगे देखिए, हाल ही में विश्व बैंक ने किस जानवर को बचाने के लिए विश्व का पहला वन्यजीव बॉन्ड जारी किया? क्या है? विश्व का पहला वन्यजीव बॉन्ड किसके द्वारा जारी किया जा रहा है? विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जा रहा है। एक जानवर के लिए किया जा रहा है, और वह जानवर कौन है? काला गैंडा। और यह जो बॉन्ड है इसकी कीमत कितनी है? 15 करोड़ डॉलर। बात की जाए, बॉन्ड का नाम भी है राइनो बॉन्ड, क्योंकि यह एक राइनो ही है। अब देखिए, आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसमें यह गंभीर रूप से संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है। और यह राइनो कहां पर है देखिए, तो अफ्रीका में है काला गैंडा। अब आगे देखिए, तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य है कौन है? उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य चुना गया है। पहला कब हुआ था? पहला था 2018 में राष्ट्रीय जल पुरस्कार। अब इसमें एक कैंपेन भी चलाया गया तीसरे वाले में 2022 में, जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2022, जल संरक्षण से संबंधित अभियान है। और यह कब से कब तक के लिए चलाया गया? 29 मार्च 2022 से 30 नवंबर 2022 तक के लिए। ठीक है, अब देखिए आगे, 24 अप्रैल से 3 मई 2022 तक के लिए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 का आयोजन कहां किया गया? तो देखिए बेंगलुरु में किया गया। गेम का नाम क्या है? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021, इसका आयोजन किया गया बेंगलुरु में। यह दूसरा संस्करण था खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का, और पहला संस्करण जो इसके एक साल पहले था यह था पहला संस्करण, यह हुआ भुवनेश्वर में। और दूसरे वाले में सबसे अच्छा प्रदर्शन जैन विश्वविद्यालय ने किया है, और उसके बाद फिर लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, फिर पंजाब विश्वविद्यालय। कम से कम जैन वाला तो याद रखिएगा, उससे ज्यादा भले ना याद रखें। तो कुल मिला के अब अगला प्रश्न आता है, नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर सुमन के बेरी, वर्तमान उपाध्यक्ष हैं। इसके पहले दो और हो चुके हैं। इसके पहले कौन थे? 2017 से राजीव कुमार, फिर उसके बाद बने डॉक्टर सुमन के बेरी। लेकिन सबसे पहले कौन थे? अरविंद पनगढ़िया सबसे पहले।
जब नीति आयोग का गठन हुआ था उस दौरान यही बने थे। सीईओ देखा जाए तो अभी कौन है? परमेश्वरन अय्यर। और परमेश्वरन अय्यर इनके पहले कौन था? तो इनके पहले थे अमिताभ कांत, ठीक है। अब बात आती है अगले प्रश्न की, securities and exchange board of India, यानी कि इसको हम क्या कहेंगे, सेबी के चेयरपर्सन के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? तो सेबी के चेयरपर्सन के तौर पर अभी माधवी पुरी बुच को नियुक्त किया गया है। और बात आती है सेबी, सेबी का मुख्यालय कहां है? तो सेबी का मुख्यालय है आपके मुंबई में, ठीक है। अब यहीं तक था आज का हमारा यह करंट अफेयर सीरीज का यह पांचवें एपिसोड का पूरा का पूरा करंट अफेयर। मुझे उम्मीद है कि आपने पूरा वीडियो देखा है और देख लिया है, तो अगला काम आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, जितनी बार आपका मन करे परीक्षा देने के पहले। जितने वीडियो हैं सबको देखिए, और सारे वीडियो आए हैं, कुछ स्पेशल वीडियो भी आए हैं सूचकांक के, इसके अलावा सूचकांक के अलावा पुरस्कार का भी आया है, उसे भी देखिए। अभी आप में से बहुत से लोग कहेंगे बजट का नहीं आया है, बजट इकोनॉमिक सर्वे का, उसको भी हम कवर करेंगे, जो पिछली बार किया था उसी को इस बार भी करेंगे, अच्छे से करेंगे, क्योंकि उससे भी क्वेश्चन आते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, जुड़े रहना होगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।